agri कमोडिटीज के अंदर आज कौन सी ऐसी कमोडिटी होगी जिसके अंदर निवेश करके चलने में मुनाफा देखने को मिल सकता है। agri कमोडिटीज की अगर बात करें तो आज सभी agri कमोडिटीज के अंदर मिला जुला सा रुझान देखने को मिल रहा है, जहां कुछ कमोडिटी लाल रंग के साथ है तो कुछ हरे रंग के साथ भी कारोबार करती हुई दिखाई दे रही हैं। सबसे पहले नजर डालेंगे कैस्टर सीड के ऊपर, जिस कैस्टर सीड के अंदर निर्यात मांग निकलने से कीमतों में उछाल देखने को मिल रहा था, अब वो कीमतें थम गई हैं। कैस्टर सीड की कीमतें एक रेंज में कारोबार करती हुई दिखाई दे रही हैं। तिरसठ सौ के ऊपर लगातार कैस्टर सीड बना हुआ है, लेकिन चौसठ सौ और पैंसठ सौ के ऊपर सस्टेनेबिलिटी नहीं आ पा रही। चौसठ सौ के ऊपर जैसे ही निकलता है उसके बाद से दबाव बनना शुरू हो जाता है। लेकिन आज उम्मीद की जा रही है कि कैस्टर सीड की कीमतों में थोड़ा सा सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई दे सकता है और ऊपर में प्राइजेस चौसठ सौ, चौसठ सौ बीस तक जाते हुए दिसंबर वायदा में दिखाई दे सकते हैं। वहीं जनवरी वायदा की बात करें तो चौसठ सौ साठ से चौसठ सौ अस्सी का स्तर आज दिसंबर वायदा, जनवरी वायदा में भी देखने को मिल सकता है। यानी कैस्टर सीड में आज खरीदारी की रणनीति बनाकर चला जा सकता है। वहीं बात बिनौला खल की करें तो कॉटन के अंदर अब ऊपरी स्तरों पर मुनाफा वसूली देखने को मिल रही है, जिसका असर बिनौला खल की कीमतों के ऊपर भी आता हुआ दिखाई दिया है और बिनौला खल की कीमतें भी अपने ऊपरी स्तरों से लुढ़कती हुई नजर आ रही हैं। कॉटन में दरअसल मुनाफा वसूली है, मंडियों में आवक, नई आवक से ऊपरी स्तरों पर दबाव बना हुआ है, जिसका असर हमें बिनौला खल की कीमतों के ऊपर भी आता हुआ दिखाई दे रहा है। तो मुझे लगता है कि बिनौला खल की कीमतें जो हैं अभी चौबीस के आसपास सपोर्ट लेती हुई दिखाई दे सकती हैं। अगर चौबीस के नीचे लुढ़कती हैं तब गिरावट थोड़ी सी बढ़ती हुई नजर आ सकती है, लेकिन फिलहाल के लिए इंट्राडे में चौबीस सौ चालीस और ऊपर में चौबीस सौ अस्सी की रेंज देखने को मिल सकती है। तो निचले स्तरों पर खरीदारी की रणनीति होनी चाहिए। इसमें बिकवाली को तो अवॉइड करना चाहिए, जो भी बाजार नीचे डिप मारे तो वहां पर खरीदारी करके चला जा सकता है। वहीं इसके साथ अगर हम कॉटन पर भी नजर डालें तो कॉटन पर भी दबाव बनता हुआ दिखाई दिया है। एमसीएक्स पर वायदा के अंदर ऊपरी स्तरों पर मुनाफा वसूली हावी हुई है। मंडियों में नई आवक आने से ऊपरी स्तरों पर दबाव है। वहीं डब्ल्यू ए एस डी ए ने चीन का कंजम्पशन अनुमान घटाया है। कॉटन का ग्लोबल फंडामेंटल काफी मजबूत है, लेकिन कंजम्पशन का अनुमान घटने के चलते कीमतों के ऊपर दबाव बनता हुआ दिखाई दिया है। वैसे देखा जाए तो कॉटन का पूरी दुनिया में उत्पादन में गिरावट का अनुमान लगाया जा रहा है। अमेरिका में कॉटन का उत्पादन तीन फीसद कम रहने का अनुमान है। वहीं भारत में भी उत्पादन कम रहने का अनुमान लगाया गया है। वर्ल्ड कॉटन कंजम्पशन ग्रोथ में दो फीसद, दो दशमलव नाइन फीसद की बढ़ोतरी की संभावना जताई गई है।
वहीं कोरोना के बाद डिमांड बढ़ने से कीमतों को सपोर्ट मिलता दिखाई दिया है। यानी कि कॉटन के पूरे अगर फंडामेंटल पर नजर दौड़ाएँ तो कॉटन का फंडामेंटल काफी सपोर्टिव है, जिसके चलते उम्मीद है कि कॉटन में फिलहाल तेजी बनी रह सकती है। आज हम वायदा के अंदर कॉटन के अंदर वापस से रिकवरी आते हुए देख रहे हैं और जनवरी वायदा डेढ़ फीसद तक तेज हो चुका, हो चुका है, जबकि दिसंबर वायदा में अभी आधे फीसद की ही तेजी देखने को मिल रही है। उम्मीद की जा रही है कि कॉटन जो है दिसंबर वायदा बत्तीस हजार तक ऊपर जा सकता है, वही जनवरी वायदा साढ़े बत्तीस से तैतीस हजार के स्तर दिखा सकता है। यानी घरेलू बाजारों में भी तेजी का माहौल बनता हुआ दिखाई दे रहा है। करेक्शन के अंदर कॉटन और कॉटन oil सीड केक, इन दोनों ही कमोडिटीज के अंदर खरीदारी की रणनीति बनाकर चलना चाहिए। थोड़ा सा होरिजन लंबा रखें, अगर इसका आपका आउटलुक थोड़ा लंबा है, आप थोड़ा वेट कर सकते हैं। तो जिन भी किसानों के पास कॉटन रखा हुआ है, कपास है, उसको थोड़ा सा आप होल्ड करके चले, क्योंकि उम्मीद है आने वाले दिनों में एक बार फिर से हजार से पंद्रह सौ रुपए की तेजी कपास के अंदर आती हुई दिखाई दे सकती है। वहीं कॉटन के बाद अब रुख करेंगे हम मसालों के अंदर। मसालों के अंदर अगर देखा जाए तो सभी मसालों के अंदर आज ऊपरी स्तरों पर हल्का हल्का दबाव देखने को मिल रहा है। लगातार पिछले कुछ दिनों से धनिये में जबरदस्त तेजी देखने को मिली, धनिये के साथ जीरे में भी खरीदारी लौटती हुई नजर आई और हल्दी भी अपना अपनी खुशबू बिखेरती हुई नजर आई। लेकिन आज ऊपरी स्तरों पर हल्दी के अंदर जहाँ मुनाफा वसूली देखने को मिल रही है, तो वहीं जीरा काफी पॉजिटिव होता दिखाई दे रहा है। निर्यात मांग बढ़ने लगे हैं, जिसकी वजह से जीरे की कीमतों को सपोर्ट मिलता दिखाई दिया है। लगातार हमने अपने इस चैनल के माध्यम से आपको बताया है कि जीरे की कीमतें अगर 16,000 के ऊपर सस्टेन करती हैं तो उसमें तेजी बन सकती है। और आज आप देखिए जीरे की कीमतें 16,500 के ऊपर निकल चुकी हैं। अब उम्मीद की जा रही है कि 16,800 से लेकर 17,200 तक जीरे की कीमतें एक बार ऊपर में जाती हुई दिखाई दे सकती हैं। इसलिए जीरे के अंदर भी छुटपुट खरीदारी की तरफ जाया जा सकता है। वहीं धनिये की बात करें तो धनिये के अंदर जबरदस्त तेजी आ चुकी है। सतासी सौ के पास हम धनिये को कारोबार करता हुआ देख चुके हैं। अब ऊपरी स्तरों पर थोड़ा सा मुनाफा वसूली आती हुई नजर आ रही है, लेकिन अभी भी मंडियों के अंदर अराइवल्स कम है और खरीदारी देखने को मिल रही है। अब उम्मीद की जा रही है कि धनिया 9000 से 9500 तक का भी स्तर दिखा सकता है। यानी हल्दी को छोड़ दें तो धनिया और जीरा दोनों ही कमोडिटीज के अंदर तेजी बनती हुई दिखाई दे रही है और इन दोनों कमोडिटीज के अंदर अभी ऊपरी स्तर छूते हुए नजर आ सकते हैं। अगर जीरा 16,000 के ऊपर सस्टेन रहता है 16,500 से, तो मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में साढ़े सत्रह हजार से अठारह हजार का भी स्तर जीरा दिखा सकता है। तो आने वाले दिनों में जीरे और धनिये के अंदर तेजी बनी रह सकती है, जबकि हल्दी थोड़ी सी सुस्ती के साथ कारोबार करती हुई दिखाई दे सकती है।
वहीं अगर आप देखें ग्वार, जो एक हॉट कमोडिटी होती हुई नजर आ रही थी पिछले कुछ दिनों में, जिसने सबका रुझान जो है अपनी तरफ खींचा था, अब वो कमोडिटी ऊपरी स्तरों से फिसलती हुई पिछले दो दिनों में दिखाई दे रही है। लगातार तेरह हजार के ऊपर सस्टेन करने वाली ग्वार नीचे फिसल चुकी है। अब हमने इसको ग्यारह हजार के घरों में कारोबार करते हुए देखा, लेकिन आज वापस से बारह हजार के ऊपर ग्वार गम कारोबार करती हुई दिखाई दे रही है। दरअसल कच्चे तेल में जो तेजी आ रही थी उससे भी कीमतों को काफी सपोर्ट मिलता दिखाई दे रहा था। अब कच्चे तेल की कीमतें ऊपरी स्तरों से लुढ़क चुकी हैं। वहीं ग्वार के अंदर भी ऊपरी स्तरों पर दबाव बनता हुआ दिखाई दिया है। लेकिन अगर हाजिर मंडियों की बात करें तो हाजिर मंडियों में ऐसी कोई भी स्थिति नहीं बनती नजर आ रही कि ग्वार की कीमतें ज्यादा नीचे लुढ़कती हुई दिखाई देंगी, क्योंकि हाजिर मंडियों में अभी भी मजबूत मांग बनी हुई है और सप्लाई काफी कम है, क्योंकि मंडियों में ग्वार की नई आवक अभी काफी कम देखने को मिली है। पिछले साल कम भाव से किसानों का रुझान इसके अंदर घट गया था, जिसके चलते सोइंग कम हुई और अब प्रोडक्शन भी कम बताया जा रहा है। दो तीन सालों में उत्पादन फिलहाल ग्वार का घटकर आधा रह गया है। चालू सीजन में 35 लाख बोरी उत्पादन होने की संभावनाएं जताई जा रही हैं। जो फार्मर पहले ग्वार के अंदर सोइंग करते थे उनका रुझान अब ग्वार की बजाय मूंगफली और कॉटन में बढ़ चुका है, जिसके चलते ग्वार का प्रोडक्शन कम बताया जा रहा है। तो अब जो सिनेरियो बनता हुआ दिखाई दे रहा है ग्वार का फिलहाल तेजी का है और उम्मीद की जा रही है कि आने वाले दिनों में ग्वार के अंदर तेजी बनी रह सकती है और ग्वार साढ़े तेरह हजार से पंद्रह हजार का स्तर भी छूती हुई नजर आ सकती है, क्योंकि ग्वार के फंडामेंटल अभी काफी सपोर्ट देते हुए नजर आ रहे हैं और डिमांड भी लगातार बढ़ती नजर आ रही है और ट्रेडर्स काफी एक्टिव हैं, निचले स्तरों पर वापस से खरीदारी करते हुए नजर आ रहे हैं। तो इसके चलते उम्मीद की जा रही है कि ग्वार पंद्रह हजार तक के ऊपर के स्तर दिखाती हुई नजर आ सकती है। वहीं अगर आप ग्वार के बाद खाद्य तेलों पर नजर दौड़ाएं तो खाद्य तेलों के अंदर फिलहाल प्रेशर बनता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन एक ऐसा खाद्य तेल soyabean जिसने सबको अपनी ओर आकर्षित किया है, एक बार फिर से soyabean की कीमतें तेजी की तरफ जाती हुई दिखाई दे रही हैं, जबकि रिफाइंड soyabean oil ऊपरी स्तरों पर फिसलता दिखाई दिया है, यानी कि एक सीमित दायरे में कारोबार, लेकिन soyabean ने रिकॉर्ड तोड़ एक बार फिर से तेजी की तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है। पांच हजार से लेकर पचपन सौ के घरों में कारोबार करने वाला soyabean अब बासठ सौ के ऊपर अपनी सस्टेनेबिलिटी दिखाता नजर आ रहा है। नवंबर वायदा में सवा फीसद की एक फीसद की तेजी, जबकि दिसंबर वायदा में हल्के हरा निशान देखने को मिल रहा है। लेकिन अभी भी उम्मीद यही की जा रही है कि soyabean की कीमतों में जबरदस्त उछाल आने वाले दिनों में देखने को मिल सकता है। ये कमोडिटी पहले सुस्त होती दिखाई दी थी, लेकिन एक बार फिर से इसके अंदर तेजी बनती हुई दिखाई दे रही है।
पिछले अगर सात से आठ सेशन की बात करें तो सोयाबीन में लगातार तेजी आई है। इसके भाव लगभग चौदह से पंद्रह फीसद तक बढ़ चुके हैं। मंडियों में सोयाबीन की नई आवक काफी कम हो रही है। भाव कम मिलने से किसान माल नहीं बेच रहे। वहीं सोया मील सेक्टर से मजबूत डिमांड से भी इसकी कीमतों को सपोर्ट मिलता दिखाई दिया है। अक्टूबर में global veg oil price index नौ दशमलव छह फीसद तक बढ़ चुका है, जबकि मजबूत डिमांड तंग सप्लाई से कीमतों में उछाल देखने को मिल रहा है। इस साल मंडियों में इस साल देखा जाए तो भारत में शादियों में मजबूत डिमांड की उम्मीद है। यूएस में फसल हल्की कमजोर होने का अनुमान है। साथ ही ब्राजील, अर्जेंटीना में भी उत्पादन घटने की संभावनाएं लगाई जा रही हैं। वहीं मलेशिया, इंडोनेशिया में सीपीओ के भाव बढ़ने से भी सोयाबीन को सपोर्ट मिला है। तो यानी अगर देखा जाए तो सोयाबीन की कीमतें फंडामेंटली काफी सपोर्टिव नजर आ रही हैं। वहीं अगर वायदा की बात करें यानी एनसीडीएक्स पर सोयाबीन के रिटर्न पर नजर डालें तो एक हफ्ते में इसने तेरह फीसद का पॉजिटिव रिटर्न अपने निवेशकों को दे दिया है, जबकि एक महीने में बारह फीसद तो एक साल में पैंतीस फीसद तक का पॉजिटिव रिटर्न फिलहाल दिया है। वहीं सोया oil के रिटर्न पर नजर डालें तो उसमें भी एक हफ्ते में एक फीसद का रिटर्न आया है, जबकि एक महीने में चार फीसद का तो तीन महीने में तेरह फीसद का नेगेटिव रिटर्न सोया oil में आता दिखाई दिया है। हालांकि इसने बारह महीनों में सत्रह फीसद तक का पॉजिटिव रिटर्न भी दिया है। तो देखा जाए तो जिन्होंने सोयाबीन में और सोया oil में निवेश किया था तो उनको एक महीने के दरमियान अच्छा रिटर्न आता हुआ दिखाई दिया है। और अब जो मंडियों में स्थिति बनती नजर आ रही है, Farmers को उम्मीद है कि सोयाबीन एक बार फिर से उन्हीं स्तरों पर जाता हुआ दिखाई दे सकता है, जिसके चलते इन लेवल्स के ऊपर वो माल नहीं निकाल रहे, यानी मंडियों में सप्लाई तंग होती नजर आ रही है। लेकिन जो व्यापारी हैं, जो स्टॉकिस्ट हैं, वो डिमांड करते नजर आ रहे हैं और उस वजह से कीमतों को डब दोहरा सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई दे रहा है और कीमतें एक बार फिर से तेजी की तरफ जाती हुई दिखाई दे रही हैं, जिसकी वजह से सोयाबीन के अंदर फिलहाल तेजी बनती हुई दिखाई दे रही है। जो उम्मीद की जा रही थी कि सोयाबीन फिलहाल पांच हजार से पचपन सौ के घरों में ही कारोबार करती दिखाई देगी, उसमें फिलहाल अब तेजी बनती हुई नजर आ रही है। वहीं यूएस के agri डिपार्टमेंट ने जो यूएस का उत्पादन है उसको भी घटाने के लिए कहा है और उनका उत्पादन का अनुमान आ रहा है अठतीस दशमलव पांच टन से घटकर अठतीस दशमलव चार टन, यानी मामूली सी प्रोडक्शन में उन्होंने भी अपनी गिरावट दिखाई है। और ऑलरेडी हम देख रहे हैं कि ब्राजील और अर्जेंटीना में भी उत्पादन के घटने का अनुमान निकलकर आ चुका है। तो भारत में वैसे ही प्रोडक्शन में कमी बताई जा रही है, फसलें खराब हो चुकी हैं। तो सारे कहीं ना कहीं देखा जाए तो सारे सिनेरियो ऐसे बनते नजर आ रहे हैं एक बार फिर से कि सोयाबीन की कीमतों में बूम आना तय है। तो इसीलिए माना जा रहा है कि सोयाबीन की कीमतें अब आने वाले दिनों में एक अच्छा रिटर्न देती हुई नजर आ सकती हैं, क्योंकि मंडियों में आवक कम है, सोया मील की मजबूत एक्सपोर्ट डिमांड है, तो ये सारे फैक्टर इनको मजबूती देते हुए नजर आ सकते हैं। तो ऐसे में सोयाबीन में निचले स्तरों पर खरीदारी करके चला जा सकता है।
वहीं अगर हम agri कमोडिटीज की ओवरऑल बात करें तो आज इंट्राडे के अंदर agri कमोडिटीज के अंदर एक दो कमोडिटीज ऐसी हैं जो अच्छा मुनाफा देती हुई नजर आ सकती हैं। अभी फिलहाल अगर हम शॉर्ट टर्म स्ट्रेटेजी की पहले बात करें तो आज इंट्राडे प्रोस्पेक्टिव से अगर देखा जाए तो जीरे में तेजी बनती दिखाई दे सकती है। जीरा 16,800 तक दिसंबर वायदा जाता हुआ दिखाई दे सकता है। वहीं soyabean भी ऊपर में 6180 तक ऊपर जाती हुई दिसंबर वायदा में दिखाई दे सकती है। तो ये फिलहाल दो कमोडिटीज ऐसी हो सकती हैं जिसमें इंट्राडे में आपको मुनाफा देखने को मिल सकता है। वहीं अगर थोड़ा सा लॉन्ग टर्म आउटलुक लेकर चलें तो लॉन्ग टर्म आउटलुक के पॉइंट ऑफ व्यू से कॉटन अभी फिलहाल अच्छी नजर आ रही है। कॉटन के साथ साथ ग्वार के अंदर भी फिलहाल तेजी बनती हुई नजर आ रही है। वहीं हमारे साथ कुछ एक दर्शक जुड़ चुके हैं जो कुछ एक सवाल लेकर अपने आ, अपने सवाल पूछ रहे हैं, तो उनके सवालों के जवाब देते हैं। सबसे पहले हमारे साथ अमोल जी जुड़े हुए हैं जिनका सवाल बिनोला खल को लेकर आ रहा है कि बिनोला खल में आगे कैसे रुझान देखने को मिल सकता है। तो अमोल जी, जो बिनोला खल की जो स्थिति बनती दिखाई दे रही है पोल्ट्री इंडस्ट्री की तरफ से, काफी डिमांड आगे आने वाले दिनों में निकल सकती है, उम्मीद की जा रही है आने वाले दिनों में बिनोला खल तेजी की तरफ जा सकता है और हमारा टारगेट काफी ऊपर के आ रहे हैं। लेकिन सस्टेनेबिलिटी आने के बाद आप देख सकते हैं कि इसमें तीन हजार तक का भी स्तर संभव है बिनोला खल छू दे। वहीं प्रशांत जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं जिनका सवाल कॉपर को लेकर आ रहा है। कॉपर में फिलहाल वेट एंड वॉच की पॉलिसी अपनानी चाहिए। 700 के नीचे लुढ़कता है तो 680 के टारगेट के लिए आप बिकवाली में जा सकते हैं। अदरवाइज यहाँ से अगर 700 को वापस से मेंटेन करता है तो ऊपर में 720 तक ऊपर जा सकता है। तो अभी के लिए कॉटन के अंदर आज इंट्राडे में आप बिकवाली करके चल सकते हैं। सुनील बंसल है हमारे साथ, उनका सवाल मूंगफली को लेकर आ रहा है कि मूंगफली में क्या करना चाहिए। देखिए अभी मूंगफली में थोड़ा बहुत डिमांड पिकअप आगे विंटर सीजन के चलते देखने को मिल सकती है। फिलहाल के लिए आप छुटमुट खरीदारी की तरफ जा सकते हैं। वहीं अगर देखा जाए तो अगला सवाल हमारा मक्के को लेकर आ रहा है। मक्का मक्का देखिए, जो भी हमारे दर्शक मक्के के अंदर निवेश करने की सोच रहे हैं या मक्का जिनके पास रखा है वो थोड़ा-थोड़ा करके उसको लिक्विडेट कर दें, क्योंकि मक्के में फिलहाल हमारे पास कोई तेजी की रिपोर्ट बनती हुई दिखाई नहीं दे रही है। मक्के में आने वाले दिनों में दबाव बनता हुआ दिखाई दे सकता है। प्राइजेस पिछले साल के मुकाबले काफी नीचे आ चुके हैं और अभी भी उम्मीद की जा रही है कि प्राइजेस नीचे जा सकते हैं। वहीं अगर बात करें जीरे की, अगला सवाल जीरे को लेकर है। जीरे के अंदर तेजी बनती है अब बिल्कुल दिखाई दे रही है। टेक्निकली और फंडामेंटल दोनों सपोर्टिव नजर आ रहे हैं। 16,000 को फिर भी नजर में रखिएगा। अगर 16,000 टूटता है तो बिकवाली में आ जाइए और 16,000 के ऊपर बना हुआ है तो आप 17,500 से 18,000 के इसमें लेवल एक्सपेक्ट कर सकते हैं। वहीं अंकित जैन है, उनका सवाल चने को लेकर आ रहा है। चने में देखिए अंकित जी, फिलहाल कोई तेजी बनती दिखाई नहीं दे रही है, क्योंकि दालों के अंदर फिलहाल दबाव बनता हुआ नजर आ रहा है। बहुत ज्यादा लंबी तेजी दालों के अंदर बनती हुई नजर नहीं आ रही।
वहीं हमारे साथ मोमिन साकेत जी हैं जिनका सवाल रिफाइंड oil और सीपीओ पर आ रहा है। देखिए रिफाइंड oil और सीपीओ में फिलहाल करंट लेवल के ऊपर देखिए पोजीशन मेरे हिसाब से अभी नहीं बनानी चाहिए, थोड़ा सा वेट करें क्योंकि देखिए जो रिफाइंड सोया oil है उसमें कोई बहुत ज्यादा तेजी नहीं बनती दिखाई दे रही है। सीपीओ भी हल्की फुल्की गिरावट के अंदर ही है। सीपीओ में हो सकता है आपको 1100 के आसपास अगर भाव आए तो वहां पर थोड़ा बहुत बाइंग का नजरिया बनता दिखाई दे सकता है, लेकिन फिलहाल के लिए आपको बाइंग को अवॉइड करना चाहिए। मेरे हिसाब से अभी फिलहाल soyabean में ही बाइंग करें तो ज्यादा अच्छा रहेगा। वहीं अगला सवाल हल्दी को लेकर आ रहा है। हल्दी के अंदर देखिए अभी तेजी बनती हुई दिखाई नहीं दे रही है। जब तक हल्दी 7800 के ऊपर की क्लोजिंग नहीं देती तब तक लंबी तेजी इसमें नहीं है, तब तक लेवल 7300 7500 के बीच में घूमते हुए नजर आ सकते हैं। वहीं बिनौला खल को लॉन्ग टर्म लेकर स्ट्रेटेजी पूछ रहे हैं। अगर लॉन्ग टर्म की बात करें तो बिनौला खल के अंदर लॉन्ग टर्म में आपको 2800 से 3000 का स्तर एक्सपेक्टेड है कि देखने को मिल सकता है। तो काफी सारे हमारे दर्शक हैं जो कपास और बिनौला खल से जुड़े सवाल जानना चाहते हैं। तो देखिए बिनौला खल और कपास दोनों में ही तेजी है, अभी फिलहाल आप इसमें बाइंग में रह सकते हैं। और जिनके पास माल रखा है जैसे ही 500-700 रुपए की अपसाइड मिलने देखने को मिले तो कुछ-कुछ माल जो है वो निकालते भी रहें। आने वाले दिनों में दबाव भी बन सकता है, एक बार तेजी पकड़ेगा मार्केट लेकिन उसके बाद करेक्शन भी आएगी, तो इसीलिए जो भी ऊपरी स्तर मिले आप धीरे-धीरे लिक्विडेट जरूर करते रहें, लेकिन अभी 10 से 15 दिन आप होल्ड करके चल सकते हैं। वहीं धनिये में भी बाइंग की जा सकती है। धनिया फिलहाल 9000 से 9500 के स्तर छूता हुआ नजर आ सकता है। तो आज की अगर हम agri कमोडिटीज की बात करें तो आज agri कमोडिटीज में कुछ एक कमोडिटीज ऐसी हैं जो मुनाफा देती हुई नजर आ सकती हैं। तो आज आप ग्वार के अंदर बाइंग में जा सकते हैं, ग्वार के साथ साथ soyabean के अंदर आप बाइंग करके चल सकते हैं।